206 बोतल विदेशी शराब के साथ तीन कारोबारी गिरफ्तार। बाइक से शराब डिलीवरी को आए युवक के पास से तीस हजार नगद बरामद। सिमरी थाना की पुलिस ने हाईवे पथ के तेलिया पोखर चौक पर बाइक से विदेशी शराब की कार्टन डिलीवरी को आए युवक बहेरी थाना क्षेत्र के सिरुआ निवासी अभिषेक कुमार सिंह को गिरफ्तार कर उसके पास से तीस हजार नगद बरामद किया है। वह तेलिया पोखर निवासी किशोरी यादव को शराब देकर दरभंगा जा रहा था कि पुलिस के हत्थे चढ़ गया। किशोरी के भूसा घर में छुपाकर रखी गई 375 एमएल की 111 बोतल विदेशी शराब बरामद कर न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। दोनों शराब कारोबारी गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने दिल्ली मोड़ में छापेमारी कर शिवराम चरमाना व श्याम बाबू यादव को गिरफ्तार किया है। बताया जाता है कि श्याम बाबू यादव के द्वारा अभिषेक सिंह को शराब की सप्लाई के लिए जगह जगह भेजा जाता था। थानाध्यक्ष हरिकिशोर यादव ने बताया कि तीस हजार नगद व बाइक जब्त कर तीनों आरोपी के खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई है। गुरुवार को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इधर सिमरी थाना कांड संख्या दो सौ तीन बटे बीस के नामजद अभियुक्त फुलथुआ निवासी विजय यादव को गिरफ्तार किया गया है। शराब मामले में वह लंबे समय से फरार चल रहा था। इधर सिंहवाड़ा थाना की पुलिस ने भरवाड़ा ननोनिया टोला में छापेमारी कर राजेंद्र महतो की पत्नी केवला देवी के तीन कार्टून अंग्रेजी शराब के साथ गिरफ्तार किया है। थाना अध्यक्ष अमित कुमार ने बताया कि महिला के घर से 750 एमएल की 12 बोतल व 180 एमएल की पंचानवे बोतल अंग्रेजी शराब बरामद हुई है। गुरुवार को उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है।
इस न्यूज के प्रस्तुत करता है city centre the complete multi brand menswear showroom Subhash Chowk DARBHANGA.
branded कपड़ों में US Polo, Flying Machine, Lawman.
Lee exclusive showroom Subhash Chowk और दैनिक कौमी तंजीम न्यूज़पेपर दरभंगा।